नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं VK News और मैं हूं आपके साथ रूपल व्यास। जैसे कि हम सब जानते हैं, इंडिया और पाकिस्तान का महामुकाबला होने वाला है और लग रहा है उस मुकाबले से पहले दोनों ही बोर्ड्स BCCI और PCB आपस में ही भिड़ रहे हैं। जिस तरह हम लोगों, सभी लोगों को दो दिन से इंतज़ार था रोहित शर्मा के रिएक्शन का, वो रिएक्शन भी आ चुका है। आज हमारे साथ बने हुए हैं शेखर द्विवेदी जी। आइए जानते हैं उनसे कि क्या चल रहा है BCCI और PCB के बीच।
देखिए, मैच जो होना है उससे पहले ये माना जा रहा था कि इंडिया पाकिस्तान का जो ग्राउंड पर मैच होना है उससे पहले दोनों बोर्ड जो है वो आपस में भिड़ गए और जो पाकिस्तान की तरफ से रिएक्शन आ रहा था इसके पीछे कि जो जो बोर्ड मेंबर है BCCI है वो तो खेलना चाहता है, लेकिन पॉलिटिशियंस जो हैं वो अलाउ नहीं कर रहे हैं। तो ये जो उनका तर्क था इस पर जय शाह ने, यानी अमित शाह के जो बेटे हैं, उन्होंने जिस तरीके से सर्जिकल स्ट्राइक की है उससे पूरा पाकिस्तान बोर्ड जो है वो हिल गया है। वजह इसके पीछे जो मेजर है वो ये है कि पाकिस्तान पूरे टूर्नामेंट से जितने पैसे नहीं कमाएगा उससे ज़्यादा पैसे वो इंडिया के साथ एक मैच खेलकर कमा सकता था और ये एक बहुत बड़ा सेटबैक पाकिस्तान को लगा है जिससे पाकिस्तान परेशान है।
पर इस पर रोहित शर्मा का भी अब रिएक्शन आ चुका है, उस पर आपका कहना है?
रोहित का रिएक्शन है, लेकिन रोहित के रिएक्शन से पहले एक बात समझनी यहाँ पर ज़रूरी है कि जिस तरीके से BCCI और PCB आपस में भिड़े हुए थे, इस पर लोगों को रोहित शर्मा के रिएक्शन का इंतज़ार था। रोहित शर्मा ने यह कहा है कि जो मैच है उस पर हमारा फोकस है और हम नहीं चाहते हैं कि BCCI और PCB के बीच जो भी चल रहा है उसमें हम पढ़ें। जो भी डिसीजन लेना है वो BCCI को लेना है और वो इसमें पढ़ना नहीं चाहते हैं। उनका फोकस जो है पूरी तरीके से मैच पे, मतलब कह सकते हैं कि डिप्लोमेटिक आंसर दिया है, क्योंकि लगातार इस तरह की बातें पाकिस्तान से भी हो रही है कि अगर t20 world cup में, एशिया कप में अगर भारत जो है हमारे यहाँ खेलने नहीं आता है पाकिस्तान में, तो अगले साल होने वाला जो 2023 का वर्ल्ड कप भारत में होना है उसमें हम भी खेलने नहीं जाएंगे। और इतना ही नहीं, पाकिस्तान से ये भी कहा जा रहा है कि जो मेलबर्न में मैच होना है उससे भी पाकिस्तान को ऑप्ट आउट कर लेना चाहिए। तो इस तरह के थ्रेट लगातार पाकिस्तान की तरफ से आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर रोहित शर्मा ने बहुत ही सधी हुई प्रक्रिया प्रतिक्रिया दी है, एक डिप्लोमेटिक आंसर दिया है कि मुझे उसमें नहीं पढ़ना है, हमारा फोकस जो है पूरी तरीके से मैच पे है। BCCI जो फैसले लेगी वो लेगी। लेकिन दिलचस्प यहाँ पर यह है कि जिस मोदी गवर्नमेंट को पाकिस्तान के जो क्रिकेट एडमिनिस्ट्रेटर थे वो टारगेट कर रहे थे ये कहते हुए कि सरकार जो है वो मैच नहीं खेलने देना चाहती है, लेकिन BCCI जो है वो खेलना चाहती है। लेकिन शायद वो ये भूल गए कि BCCI की सत्ता भी किसके हाथ में है, जय शाह के हाथ में है। और जैसे ही सौरव गांगुली की BCCI से बाहर हुए उसके तुरंत बाद जिस तरीके का statement आया खासतौर पर एशिया कप को लेकर, उसके बाद सारे पत्ते जो है खुलकर सामने आएगा और इसी से PCB जो है वो बौखलाया हुआ है। तो फिलहाल रोहित शर्मा का statement यही है कि उनका फोकस जो है पूरी तरीके से गेम पर रहने वाला है।
जैसे अभी मेलबर्न का वेदर फोरकास्ट है कि जो मौसम है बहुत ही क्लाउडी है, लग रहा है कि वो भी आपस में उनका भी भिड़ंत चल रहा है, तो क्या लगता है मैच होगा कि नहीं होगा?
90% चांसेस बताए जा रहे हैं कि हो सकता है बारिश हो, तो मैच होगा या नहीं होगा इसे लेकर अभी संशय पूरी तरीके से 90% से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना डिफिकल्ट है। आप जो टिकट थे वो रिकॉर्ड टाइम में बिके हैं। फैंस को इंतज़ार होगा कि मैच होना चाहिए, लेकिन अगर बारिश उसमें स्पॉइल स्पोर्ट्स प्ले करती है तो फिर फैंस को यहाँ पर निराशा मिलेगी और शायद PCB जो चाहता है <laughs> वो भी हो जाए।
चलिए बने रहिए इस तरह की इंटरेस्टिंग खबरों के लिए, देखते रहिए VK News. धन्यवाद।
VK News, राष्ट्र के नाम।